जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, नवग्रहों में राजकुमार का जो पद है वो बुध ग्रह को मिला है और ये एक बड़े ही सौम्य ग्रह माने जाते हैं, शुभ ग्रह माने जाते हैं। सबसे छोटे ग्रह की स्थिति में ये आते हैं, सबसे छोटे ग्रह, और सूर्य के सबसे निकट होते हैं। बुध ग्रह को बुद्धि का, व्यापार का, प्रेम का, शरीर की त्वचा का, वाणी का और हमारी योग्यता का कारक ग्रह माना जाता है। जब ये राशि बदलते हैं तो इनका काफ़ी परिवर्तन आपको अपने जीवन में देखने को मिलता है। हमारी संवाद शैली में, हमारे बोलने में, हमारे ज्योतिष में, लेखन में, गणित में और दिमागी काम में, बुद्धि में, इन सभी चीज़ों में हमें इसका वो परिवर्तन देखने को मिलता है। तो अब अप्रैल की शुरुआत में ही, यानी कि एक अप्रैल को ही बुध का राशि परिवर्तन होने वाला है और बुध का ये राशि परिवर्तन एक अप्रैल को शनि की राशि कुंभ से निकलकर देवगुरु बृहस्पति की राशि मीन राशि में होगा। अब बुध का ये गोचर मीन राशि में जो है तो ये नीच राशि में है, बुध की नीच राशि है ये राशि। जब यहाँ परिवर्तन करते हैं, बुधदेव आते हैं तो नीच के हो जाते हैं। अब नीच के होकर ये बड़े अच्छे फल देने वाले हैं चार राशि वाले लोगों को। तो नीच का अगर कोई ग्रह है तो वो शुभ फल कैसे दे सकता है? तो यहाँ देखिए, चार चार लोगों की कुंडली में नीच भंग नाम का राजयोग बनेगा, जो चार राशि वाले लोगों को बहुत अच्छे फल देगा और 16 अप्रैल तक ये योग बनने वाला है। 16 अप्रैल को फिर से बुध राशि परिवर्तित परिवर्तन कर लेंगे और मेष राशि में चले जाएंगे। तो अब ये गोचर उन कौन सी चार राशियों को शुभ फल देगा जिनकी हम बात कर रहे हैं, तीन गुना धन की प्राप्ति उनको कराने वाला है। चलिए विस्तार से हम आपको बताते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। जिन चार राशियों की बात करें उनमें जो सबसे पहली राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि वाणी, बुद्धि, तार्किक क्षमता के कारक ग्रह आपके दूसरे और पांचवें भाव के स्वामी हैं। तो जबरदस्त नीच भंग राजयोग बना है आपके लिए, क्योंकि आपके तो ग्यारहवें भाव में, लाभ भाव में ये गोचर करेंगे। अब लाभ भाव में गोचर जो कि आमदनी का है, भाई बहनों का है, जीवन से जीवन में मिलने वाली उपलब्धियों का है, तो आपको उत्तम फलों की प्राप्ति होगी। जीवन में कई गुना लाभ की उम्मीद आप कर सकते हैं। जिन कामों में बढ़त नहीं मिल पा रही थी, जो काम रुक रहे थे, वो अब हो सकते हैं। आप अपने परिवार के लिए एक स्तंभ की तरह खड़े होंगे, जिससे जीवन में हर बाधा टकरा कर चली जाती है, हर बाधा टकरा कर दूर हो जाती है। ऐसे स्तंभ होंगे आप। इस दौरान आप अपने रिश्तों को भी मजबूत करेंगे और जो जातक विवाह के योग्य हैं उनके विवाह योग्य भी बनेंगे।
इस दौरान नौकरी पेशा लोगों को अपने कार्य करने में रुचि भी होगी और आपके कार्य भी पूरे होंगे। वरिष्ठ अधिकारियों के बीच में आपको लोकप्रियता मिलेगी और कई स्रोतों से आपकी आय में वृद्धि होगी। आय में वृद्धि के ज़बरदस्त योग बनेंगे। ये सोलह दिन आपके लिए बहुत अच्छे रहने वाले हैं। आप खुद को बेहतर बनाने का प्रयास करेंगे। व्यापारियों के लिए भी उत्तम समय होगा। एक कुछ नए ऐसे अवसर मिलेंगे जो बहुत शुभ होंगे। छात्रों के लिए भी बहुत शुभ होगा। आप अपने ज्ञान, अपनी कार्यक्षमता में वृद्धि होता देखेंगे, नई चीज़ें सीखेंगे, उत्सुक दिखाई देंगे, अपनी शिक्षा में बेहतर प्रदर्शन करेंगे और स्वास्थ्य के जीवन में भी आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। तो ये थी पहली राशि। अब दूसरी राशि की बात करते हैं तो दूसरी जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि बुध आपकी राशि के स्वामी हैं, सातवें भाव में गोचर करेंगे, जो कि जीवन साथी का, साझेदारी का भाव है और दसवें भाव के स्वामी भी हैं। तो ये आपके लिए सबसे ज़्यादा प्रभावशाली रहेगा। कार्य क्षेत्र में उत्तम फलों की प्राप्ति, आप अपने कार्य को हर तरह से व्यवस्थित कर पाएंगे और अपनी कार्यक्षेत्र में लाभ और उन्नति प्राप्त कर पाएंगे। जो आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं उसके चलते आपको वेतन में वृद्धि हो सकती है, पदोन्नति भी मिल सकती है। व्यापारी लोग भी इस दौरान बढ़ चढ़कर अपनी सक्रियता दिखाएंगे हर कामकाज में। अच्छे संचार कौशल आपको मिलेंगे, मुनाफे वाले सौदे कर पाएंगे आप। हालांकि बीच बीच में कुछ छोटी मोटी गलतियां होंगी, लेकिन फिर भी ये जो ओवरऑल समय होगा वो आपके लिए तरक्की का ही होगा। हर अवसर का उचित लाभ उठा पाएंगे। स्वभाव में भी बदलाव देखने को मिलेगा। आप इस इस दौरान देखिए अपने कुछ जो आपका मुख्य व्यवसाय है, जो आप काम करते हैं, उससे अलग कुछ पार्ट टाइम काम आप कर सकते हैं जो आपके लिए एक उचित पैसा कमाने का जरिया बन सकता है। प्रेम संबंध बेहतर होंगे, अपने साथी के बीच अच्छी बॉन्डिंग आप कर पाएंगे और स्वास्थ्य भी आपका जो है अच्छा रहेगा, मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी। तो इनके लिए तो ये बहुत ही अच्छा अनुकूल आपके लिए रहने वाला है। अब हम बात करते हैं तीसरी राशि की। तो तीसरी राशि है इनमें से ये है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए इस दौरान बड़े अच्छे योग बन रहे हैं। इस दौरान जो जातक शेयर बाजार से जुड़े हैं, व्यापार से जुड़े हैं, उनके लिए बहुत प्रतिकूल समय रहेगा। बुध आपके आठवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं। तो उच्च शिक्षा का अध्ययन करने वाले जो छात्र हैं, जो पीएचडी कर रहे हैं या किसी शोध कार्य से जुड़े हैं, उनके लिए बड़ा ही उत्तम रिजल्ट लेने वाला रहेगा। साथ में नौकरी की जो जातक इच्छा रखते हैं, नौकरी करने की सोच रहे हैं, उनके लिए तो बहुत अच्छी अवधि रहेगी। जो आप वर्तमान में नौकरी कर रहे हैं, वो उनके मन में अगर अपनी नौकरी को लेकर कुछ संकोच चल रहा था तो वो संकोच दूर होगा। आप अपने वरिष्ठ अधिकारियों से खुलकर बात कर पाएंगे, तभी आपके करियर में विकास भी होगा, उन्नति देखने को मिलेगी, प्रगति आप हासिल कर पाएंगे। और व्यापारियों के लिए ये समय मुनाफा लेकर आया है, लाभ लेकर आया है, जिससे आप अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर पाएंगे। प्रेम संबंध में थोड़ा सा प्रतिकूल जरूर रह सकता है।
आप अपनी भावनाओं को, अपने प्रेम को अपने साथी के सामने व्यक्त करने में थोड़ा असहज रह सकते हैं, लेकिन फिर भी आपके स्वभाव में मधुरता रहेगी, गर्मजोशी रहेगी, उदारता रहेगी। तो ये समय आपके लिए अच्छा है, आपको आनंद की अनुभूति होगी, खुशी मिलेगी और कई शुभ अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। अब चौथी और अंतिम राशि की बात करते हैं। चौथी और अंतिम जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लोगों के लिए दूसरे भाव में बुध का गोचर है। आपके लिए भी नीचभंग राजयोग का जबरदस्त लाभ मिलने वाला है। अब ये दूसरा भाव जो होता है ये परिवार का, भाषण का, धन का, वाणी का, धर्म का भाव होता है। इन सभी चीजों से जुड़े हुए शुभ अवसर आपको मिलेंगे। धन संचय कर पाएंगे, आय में वृद्धि देख पाएंगे, अपेक्षा से अधिक वृद्धि देख पाएंगे। शेयर मार्केट से आप जुड़े हैं तो वहां से लाभ की प्राप्ति होगी, नजरें बनाकर रखें। और आपको पैतृक संपत्ति से सबसे अधिक मुनाफा होने का योग है। आपकी आर्थिक जीवन में अचानक से बड़े अच्छे बदलाव होने शुरू होंगे। जो जातक इस राशि के गायक के क्षेत्र से जुड़े हैं, कला के क्षेत्र से जुड़े हैं, उनके जीवन में अचानक से उछाल आएगा और आपकी वृद्धि में अच्छे संकेत दिख रहे हैं। जो योजनाएं आपके हाथ से निकल गई थी उन योजनाओं पर भी आप वापस लौट सकते हैं। वो योजनाएं उन आपको कुछ लाभ देकर जा सकती हैं, कुछ ना कुछ ऐसी खबरें आपको मिल सकती हैं जिनका उचित लाभ उठा पाएंगे। प्रेम संबंध में थोड़ी सी सावधानी जरूर रखें। बाकी छात्रों के लिए शुभ समय है। हर अपनी जो सोचने की शक्ति है वो अच्छी रहेगी, विषय को समझने की शक्ति का विकास होगा, बेहतर प्रदर्शन होगा। और सेहत के प्रति थोड़ा सा ध्यान रखें और पेट से संबंधित, त्वचा से संबंधित कुछ परेशानी हो सकती है तो आप प्रतिदिन सुबह को ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते रहें, बहुत अच्छा समय रहेगा। साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।